लिए बेसिकली हम earth element पे फोकस करने वाले थे। तो अगर हम earth element पे फोकस कर रहे हैं तो earth element में जैसे कि अगर आप ग्राउंडिंग करते हो एवरी डे अपनी बॉडी की, राइट? अगर आप अर्थ वॉक, नेचर वॉक करते हो, राइट, तो वो आपके वो आपके ऊपर है ना, आप कितनी देर किस क्या चीज करना चाहते हो। या अगर आप सिर्फ जैसे कि रोल करते हो, आपने देखा है कि कभी कभी आप जमीन के लोग जब आप परिक्रमा के लिए जाते हो, आप मंदिर जाते हो, कई लोगों को आप क्या देखते हो कि वह जमीन के ऊपर रोल भी करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं?
Yes ma'am, yes ma'am.
देखा है आपने कभी? सो, उससे आपका सबसे अच्छा ग्राउंडिंग होता है। आपकी बॉडी के अंदर जितने भी इनफैक्ट रिफ्लेक्स पॉइंट्स हैं वो भी वो हो जाते हैं। पर आप वह करना चाहो नहीं करना चाहो, आपको कंफर्टेबल हो नहीं कंफर्टेबल हो, तो जो चीजें आप करना चाहते हो वो पाँच दस मिनट में भी कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको कोई बहुत बड़ा मेजर चीज करना है। अगर आप रोज करते हो तो मैं डिफरेंट डिफरेंट तकनीक सिखाऊँगी, डिफरेंट टेक्निक्स, आप कौन सी टेक्निक को किस हिसाब से यूज करना चाहते हैं उस हिसाब से आप कर सकते हैं, राइट? तो हमने बात की कि तो हम इस कोर्स में क्या करेंगे कि आपकी बॉडी है, उसका एक कॉम्पोजिशन है, उसका एक एक तरीका दिखने में एक तरीका है, और एक प्रकार से आप उसके जो फेस कर रहे हो एवरीडे लाइफ में, राइट? किसी को कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और हो सकता है किसी को स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स नहीं हो, पर उसको ओवरऑल जैसे कि किसी के बाल झड़ते हैं, किसी के स्किन में पिगमेंटेशन है, राइट? सो अभी ये है डिसीज तो नहीं आप बोल सकते, लेकिन फिर भी एक तरह का एक नॉर्मल हमारा एवरीडे के उसमें हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, तो हमको पता है कि कॉज ऑफ कंसर्न है हमारे लिए, राइट? सो उसमें हमारा कौन सा तत्व उससे इन्वॉल्व है, और जब हम इसमें तो हम डायरेक्टली जानते ही हैं कि हमारा ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम है तो इसका ये तत्व जरूर इसमें इन्वॉल्व है, लेकिन ऑफ कोर्स सारे तत्व एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक तत्व को अलग कर लो और दूसरे तत्व को आप कुछ वो नहीं करो, because कुछ तत्व को बढ़ाना पड़ता है, कुछ को घटाना पड़ता है, तो जाके वो चीजें बैलेंसिंग होती है, राइट? कुछ ज्यादा भी हो सकती है, कुछ कम भी हो सकती है, राइट? सो आपकी कौन सी डायरेक्शन उससे एसोसिएटेड है, ये मैंने बात की। मैंने बात की कलर, जो आपने अभी बोला कि हम पट, किसी प्रकार का खाना खा सकते हैं, किसी कलर का खाना खा सकते हैं, उसी प्रकार से किसी कलर के कपड़े पहन सकते हैं, किसी कलर के बीड्स पहन सकते हैं, किसी कलर के क्रिस्टल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। सो क्रिस्टल्स भी हमारे यह चक्रास के साथ, यह elements के साथ कनेक्टेड है, तो उसमें इसके बारे में भी बात होगी।
मैम आप क्रिस्टल के बारे में बताएँगी ना कोर्स में?
ये स्पेसिफिकली क्रिस्टल का कोर्स नहीं है, लेकिन ऑफ कोर्स जो आपसे earth element से कनेक्टेड क्रिस्टल हैं, जो वाट, वाटर एलिमेंट से कनेक्टेड क्रिस्टल हैं, जो वो सब आपको यस बताया जाएगा।
मैम ये टोटल कितने दिन का होगा कोर्स?
ये दो महीने का कोर्स है, तो दो महीने में हमारी क्लासेस होती हैं हफ्ते में दो दिन।
यस
तो हफ्ते में दो दिन होती है, तो आठ क्लासेस एक महीने में होती हैं और आठ क्लासेस दूसरे महीने में होती हैं, तो टोटल मिला के सोलह क्लासेस होती हैं। ठीक है।
ठीक है मैम, ठीक है, thank
तो जो जैसे कि हम अर्थ की बात करते हैं, तो हम अर्थ की बात करते हैं तो जो हमारे शरीर के अंदर जो हमारा स्ट्रक्चर है, जो बोन्स है, जो फ्लेश है, स्किन है, ये सब हमको एक प्रकार दे रहा है, राइट। अगर आप सोचो, अगर आपका प्रकार नहीं होता, आपको कोई कोई चीज को बनाना है तो वो मिट्टी मिट्टी जो है उसको एक प्रकार देती है, राइट। नहीं तो अगर सिर्फ पानी ही होता तो वो हमारी बॉडी तो ऐसे फ्लूइड की तरह होती है ना, उसमें कोई वो नहीं होता, राइट, होल्ड नहीं होता उसको, उसको एक प्रकार पकड़ के एकजुट करके एक जगह पे रखने का कोई वो नहीं होता, राइट। तो जब हमारे earth is out of balance तो हमको स्पेशली इश्यूज होते हैं related to our skin, hair, muscles, bones, ये सब के इश्यूज हमारे अंदर आते हैं। और आप देख सकते हो कि आजकल जित जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, ऑफकोर्स हमारा खान पान जो हम खा रहे हैं उसमें ये earth element की प्रॉब्लम है ही, पर उसकी वजह से हमारा जो शरीर है उसके अंदर जब ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो मेजोरिटी ऑफ द पीपल में ये सब प्रॉब्लम्स आजकल हैं हर किसी में, राइट। और इसकी वजह से हम कभी ना कभी थकान भी महसूस करते हैं, हमारे वीकनेस भी हो जाती है। हम कुछ लोगों को भूख बहुत ज्यादा लगती, कुछ लोगों को भूख बहुत कम लगती, राइट। सो कुछ बिकॉज भूख ज्यादा लगती है और खाना खाते रहते हैं और earth element ज्यादा भी होता है तो भी हम मोटापा हमारे अंदर आ जाता है, राइट। तो कुछ लोगों में शरीर में मोटापा बढ़ जाता है और कुछ लोगों में शरीर में मोटापा कम भी हो जाता है। जबकि ये देखो, आप जब डिसबैलेंस कर रहे हो तो आप उसका मतलब क्या कह रहे हो कि कोई चीज या तो बढ़ी हुई है या घटी हुई, राइट। तो इसका रेपरकेशंस दोनों तरफ होएगा ना। ओके, सो ये क्रिस्टल्स की हमने बात की, हैंड मुद्रास की बात की, फिर इसके अंदर हम लोग मून के साइकिल से भी काम करेंगे। तो मून जो है आप जानते हैं, फुल मून है, न्यू मून है, वैक्सिंग मून है, वेनिंग मून है। तो हर मून का जो, क्योंकि वह बढ़ता है और घटता है, उस प्रकार से वह हमारी बॉडी पर भी इम्पैक्ट करता है। आपको मालूम है हम सब हीलर्स हैं, हम मून की भी बहुत सी उपासना करते हैं, बहुत सी उनकी मेडिटेशंस करते हैं, और कैसे वो मून का इफेक्ट पानी के ऊपर होता है और पानी से हमारे ऊपर भी होता है। आप आ, हमारे अंदर भी पानी है, राइट? तो वो काम करेंगे। और जब हम earth element के काम से काम कर रहे हैं तो हम कहीं ना कहीं अपने रूट्स से भी काम कर रहे हैं, राइट? तो रूट्स कौन रिप्रेजेंट करता है? हमारे एंसेस्टर्स, जो हमारे पूर्वज हैं, वह रूट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, राइट? तो हम एंसेस्टर हीलिंग भी जब हम earth element की करेंगे तब हम करेंगे। तो ऐसे ही जब अलग अलग elements हैं, अलग अलग elements से एसोसिएटेड क्या क्या चीजें हैं वह उसमें की जाएंगी। जैसे कि अगर आप एयर के ऊपर काम कर रहे हो तो आप अपने माइंड के ऊपर काम कर रहे हो। जब माइंड के ऊपर काम कर रहे हो तो आप माइंड में, सबकॉन्शियस माइंड में आपके क्या बिलीफ सिस्टम्स हैं, पैटर्न्स हैं, उसके ऊपर काम कर रहे हो। सो इस तरह से वो कोर्स का वह चीजें अलग अलग होंगे। So it will be, it's a very overall बहुत बड़ा अच्छा सब कुछ कवर करके उस हिसाब से इस कोर्स को बनाया गया। ओके।